नमस्कार, मैं हूं दिव्यांशु शेखर, आप देख रहे हैं Bihari news. Mahendra Singh Dhoni भारतीय क्रिकेट का एक ऐसा सितारा जो हमेशा अपनी चमक बिखेरता रहेगा। Dhoni को अगर भारत का सर्वश्रेष्ठ कप्तान कहा जाए तो गलत नहीं होगा, बल्कि उनकी गिनती विश्व के सर्वश्रेष्ठ कप्तानों में की जाती है। Mahendra Singh Dhoni ने क्रिकेट के हर फॉर्मेट में Team India की अगुवाई की और भारतीय टीम को एक अलग ही मुकाम पे ले गए। Dhoni की कप्तानी में भारत ने आईसीसी के तीनों टूर्नामेंट जीते। साल 2007 में Dhoni को Team India की कप्तानी की जिम्मेदारी दी गई। उसी साल सबसे पहली बार साउथ अफ्रीका में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेला गया। Dhoni ने जबरदस्त नेतृत्व का परिचय दिया और भारत को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप चैंपियन बनाया। फाइनल में Team India ने पाकिस्तान को हराकर वर्ल्ड कप खिताब अपने नाम किया था। फिर 2011 में Team India वर्ल्ड चैंपियन बनी। Dhoni की कप्तानी में Team India ने 28 साल बाद वर्ल्ड कप ट्रॉफी पर कब्जा किया। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में फाइनल में श्रीलंका के खिलाफ Dhoni का वह विजयी छक्का क्या कोई भूल सकता है। फिर 2013 आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में Team India ने फाइनल में मेजबान इंग्लैंड को धूल चटाकर ट्रॉफी पर कब्जा किया। ये सब Dhoni के करिश्माई कप्तानी में ही संभव हो पाया। इतना ही नहीं, Dhoni ने अपनी कप्तानी में Team India को साल 2009 में टेस्ट चैंपियन भी बनाया। भारत टेस्ट क्रिकेट में भी नंबर वन टीम बनी। Team India के पूर्व कप्तान Mahendra Singh Dhoni अपने फैसलों के लिए जाने जाते हैं। Dhoni ने अपने cricketing career में कई हैरतअंगेज फैसले लिए जिसको लोग आज भी याद करते हैं। 2010 में अचानक Dhoni ने साक्षी रावत से गुपचुप शादी कर ली। 2007 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के ग्रुप मैच में Dhoni ने बॉल आउट में रॉबिन उथप्पा और वीरेंद्र सहवाग को हथियार बनाया। 2007 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फाइनल मुकाबले में Dhoni ने पाकिस्तान के खिलाफ आखिरी ओवर जोगिंदर शर्मा से कराई। 2011 वर्ल्ड कप फाइनल में Dhoni खुद युवराज से पहले बल्लेबाजी करने आए और परिणाम सबके सामने है। रोहित शर्मा को ओपनर बनाना, ये सब Dhoni ने ही किया। Dhoni तो एक मैच विनर खिलाड़ी हैं ही, साथ ही उन्होंने कई खिलाड़ियों को एक मैच विनर खिलाड़ी बनाया। रोहित शर्मा, विराट कोहली, रविंद्र जडेजा, आर अश्विन सब उन्हीं की देन है। इसलिए तो भारतीय टीम के खिलाड़ी Dhoni को अपना रोल मॉडल मानते हैं और उनकी इज्जत करते हैं और पूरा देश Dhoni से प्यार करता है। Dhoni के एक और फैसले ने सबको चौंका के रख दिया था जब Dhoni ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की थी। किसे पता था कि हम Dhoni को Team India के जर्सी में आखिरी बार देख रहे हैं, मगर हकीकत यही है कि Dhoni का आखिरी इंटरनेशनल मैच वही वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल था जिसमें भारतीय टीम को न्यूजीलैंड के हाथों हार का सामना करना पड़ा था। संयोग देखिए कि अपने आखिरी इंटरनेशनल मुकाबले में भी Dhoni रन आउट ही हुए, जबकि अपने पहले इंटरनेशनल मैच में भी Dhoni रन आउट हुए थे। खैर, बात कर रहे हैं उनके संन्यास के बारे में। क्रिकेट के इस दिग्गज ने 15 अगस्त 2020 को भारतीय क्रिकेट फैंस को जोरदार झटका देते हुए इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की थी। Dhoni ने बिल्कुल अपने अंदाज में ही ऐसा किया। अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर Dhoni ने रिटायरमेंट की घोषणा की।
Dhoni ने लिखा, आप सभी के प्यार और समर्थन के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आज उन्नीस उनतीस से मुझे रिटायर समझा जाए। उसके बाद से सोशल मीडिया पर प्रतिक्रियाओं का दौर शुरू हो गया। सब इस बात से हैरान थे कि आखिर Dhoni ने अपने जीवन के इतने बड़े फैसले के लिए इसी समय को क्यों चुना। दरअसल Dhoni ने 15 अगस्त की शाम सात बजकर उनतीस मिनट में अपने रिटायरमेंट की घोषणा की थी। इसके पीछे की तीन थ्योरी हो सकती है। वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में भारतीय टीम को न्यूजीलैंड के हाथों हार का सामना करना पड़ा था। उस मैच में जैसे ही Dhoni रन आउट हुए, उसी समय लगा कि भारत का वर्ल्ड कप सफर अब समाप्त हो गया है। मैच के बाद न्यूजीलैंड के पूर्व क्रिकेटर ने ट्वीट करते हुए लिखा था, क्या खेल था, फाइनल टाइम, चलो चलें 2015 से एक बेहतर की ओर। ग्रांट एलियट ने यह ट्वीट शाम सात बजकर उनतीस मिनट में ही किया था। कई मानते हैं कि Dhoni के रिटायरमेंट पोस्ट का इससे कुछ न कुछ कनेक्शन है। उन्नीस उनतीस एक एंजल नंबर है। आप गूगल पर लिखेंगे एंजल नंबर उन्नीस उनतीस तो आपको पता चल जाएगा। यह नंबर एक संदेश लाता है कि आपने जीवन का एक बड़ा फेज या साइकिल पूरा कर लिया है। साथ ही ये दर्शाता है कि आपने आशापूर्ण और सकारात्मक रवैये से जो चुनाव किए हैं और कार्य किए, प्राकृतिक ताकतें और एंजल आपके साथ हैं। इस नंबर का एक खास महत्व है। भारत में सूर्य देश के सबसे पश्चिमी बिंदु पर सबसे अंत में अस्त होता है, जो गुजरात में गुहार मोती है। ये माना जाता है कि उस दिन यानी 15 अगस्त को गुहार मोती में सूर्य सात बजकर उनतीस मिनट पे अस्त हुआ था। Dhoni के इंटरनेशनल करियर का सूरज भी इसी समय अस्त हुआ। पूर्व भारतीय क्रिकेटर सुरेश रैना, जो Dhoni के जिगरी दोस्त हैं, उन्होंने भी Dhoni के रिटायरमेंट के कुछ देर बाद ही अपने संन्यास की घोषणा की थी। वो इससे जुड़े एक मजेदार किस्से को बताते हैं। वो कहते हैं, शनिवार को भारत ने आज़ादी के तिहत्तर साल पूरे किए। Dhoni का जर्सी नंबर सात और मेरा तीन। हमने पहले ही प्लान कर लिया था कि इसी दिन हम संन्यास की घोषणा करेंगे। दैनिक जागरण अखबार को रैना ने ये बातें कही थी। Dhoni को अब हम Team India की जर्सी में तो नहीं देखेंगे, लेकिन जल्द ही वो एक्शन में नजर आने वाले हैं, क्योंकि 19 सितंबर से आईपीएल के दूसरे फेज का आगाज हो रहा है। Dhoni आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान हैं। तीन बार सीएसके को आईपीएल चैंपियन बनाने वाले Dhoni इस साल भी अपनी टीम को ट्रॉफी दिलवाना चाहेंगे। वर्तमान में Dhoni की टीम आईपीएल पॉइंट्स टेबल में दूसरे नंबर पर है। तो हमने आपको बताया Dhoni के संन्यास से जुड़े तीन तथ्य के बारे में। अब बारी है आज के सवाल की। आपको क्या लगता है कि Dhoni की टीम चेन्नई सुपर किंग्स एक बार फिर आईपीएल चैंपियन बनने में कामयाब हो पाएगी या नहीं? आप अपने जवाब कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। अभी के लिए इतना ही। क्रिकेट से जुड़े खबर के साथ हम फिर हाजिर होंगे। अभी दीजिए इजाजत, धन्यवाद।